सबसे पहले हम आते हैं हमारे ओरिकल या पिन्ना पर, और देखिए अगर आपको तीनों की नर्व सप्लाई देखनी है ना, टिप्स पे करनी है ना, ओरिकल या पिन्ना और ईएससी और टीएम, तो बस एक लाइन दिमाग में रखना कि ओरिकुलो टेम्पोरल नर्व ये सप्लाई करती है आउटर वाले पार्ट को, एंड आउटर वाले के भी कौन से, एंटीरियर सुपीरियर को। अगर ये दिमाग में है तो आप कभी कंफ्यूज ही नहीं होगे कि कौन सी कहाँ है कौन सी कहाँ है। देखिए सबसे पहले अप्लाई करते हैं ओरिकल या पिन्ना पर, ओरिकुलो टेम्पोरल नर्व आउटर वाले पर, और आउटर के भी कौन से, एंटीरियर सुपीरियर को। एंड आते हैं हमारे सेकंड पॉइंट यानी कि ईएससी, इसकी nerve supply auriculo temporal nerve किसे, आउटर वाले को, सॉरी आउट, अब यार इसमें तो वाल्स होती है तो इसमें आउटर इनर क्या है भाई, ओके। तो मैंने बोला आउटर वाले को, तो वो तो है नहीं। सेकंड पॉइंट क्या था, आगे वाले और ऊपर वाले, तो आगे वाले और ऊपर वाले एंटीरो सुपीरियर, यहाँ भी तो वही था, antero superior auriculo temporal. And यहाँ पे क्या है, यहाँ पे tympanic membrane में ओनली एंटीरियर होता है कि जो tympanic membrane का ओनली एंटीरियर हाफ है, this is supplied by fifth cranial nerve. और देखिए बाहर वाला है ही आउटर और एंटीरो। ओके, I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपने एक नर्व को ढंग से समझ लिया ना तो ऑफ कोर्स और नर्व में आप कंफ्यूज नहीं होंगे। बंदे क्या कंफ्यूज होते हैं कि सर पांचवी नर्व एंटीरियर वाल को सप्लाई करती है, पोस्टीरियर करती है, सुपीरियर करती है, इन्फीरियर करती हैं, पिन्ना के भी कहाँ करती हैं, tympanic membrane को भी कहाँ करती हैं। तो ओवरऑल एक ही बात ध्यान में रखना, ओरिकुलो टेम्पोरल नर्व यानी कि बाहर वाला और एंटीरो सुपीरियर, और काम ख़त्म। अब आप, आप बोलेंगे काम ख़त्म कैसे? अरे भाई मैंने एक चीज़ तेरे को बता दी कंफर्म करके कि ओरिकुलो टेम्पोरल यहाँ होगी तो बची वाली अपने आप अपने आप एडजस्ट कर लेना यार। अगर मैंने एक नर्व को फिक्स कर दिया कि वो वहाँ मिलेगी, जस्ट लाइक आप इस पर अप्लाई कीजिए, मैंने बोला ओरिकुलो टेम्पोरल यहाँ मिलेगी और फिर मैंने यहाँ बता रखा है कि तीन नर्व सप्लाई करती है, और मैंने ये भी बताया था कि सातवीं और दसवीं साथ साथ चलती है। तो ऑफकोर्स यार अगर एंटीरो एंटीरो सुपीरियर को ओरिकुलो टेम्पोरल आई तो बचे हुए सारे को कौन आएगी, सातवीं और दसवीं। बता रखा है ना कि सातवीं दसवीं साथ साथ चलती है। ओके, और यहाँ पे तो वही था, देखिए सातवीं दसवीं साथ साथ चलती हैं, तो ऑफकोर्स कोंका और एमिनेंस ऑफ कोंका यही तो फिर हमारे ईएससी में कंटिन्यू होगा। I hope आप समझ रहे होंगे कि एक नर्व को कंफर्म कर लीजिए और बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। और देखिए सिमिलरिटी भी है यार, मैंने ओरिकुलर पिन्ना में क्या पढ़ा था, C two C two C three पाँच सात दस, पाँच नर्व सप्लाई करती है ओरिकुलर पिन्ना को। यहाँ पर कौन कौन सी कर रही हैं, यहाँ पर कर रही है पाँच सात दस, तीन क्रेनियल नर्व, मतलब नीचे वाली तीनों की तीनों। एंड यहाँ पर कौन सी कर रही हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पर सप्लाई कर रही है पाँच नौ दस, यहाँ पे ओनली तीन सप्लाई करती है। तो ओवरऑल अब आप ओवरऑल ऐसे देखना, ओरिकुलर pinna, this is EAC और this is tympanic membrane, C two हो गई, इसमें पाँच, इसमें तीन, इसमें तीन, ओके ये हो गई। एंड यहाँ बता ही दिया मैंने कि आ, हमारे आउटर सरफेस के भी एंटीरियर हाफ को पाँचवीं, आउटर सरफेस के भी पोस्टीरियर हाफ को दसवीं Arnold's nerve, and inner surface पूरी की पूरी इनर सरफेस को नाइन्थ क्रेनियल नर्व। ओके, अब आप बोलेंगे सर सातवीं क्यों नहीं कर रही, मतलब यार नहीं करती, पहली बात तो ये है। ओके, एंड अब आप बोलेंगे सर मैंने उस बुक में पढ़ा था कि सर सातवीं भी सप्लाई कर रही है हमारे tympanic membrane को, तो देखिए वो सातवीं आपने कहाँ पढ़ी होगी, दसवीं के साथ पढ़ी होगी। ओवरऑल मेरा बोलने का मतलब न्यू है कि आपको दिमाग में ये रखना है कि tympanic membrane को ये तीन नर्व सप्लाई करती हैं, बट अगर आप डिफरेंट बुक्स में सातवीं क्रेनियल नर्व भी पढ़ते हो या फिर आपके अगर एग्जाम में सातवीं क्रेनियल नर्व भी आती हैं, वो बोल रहा है कि मैं मान रहा हूँ सातवीं भी सप्लाई करती हैं, तो वो सातवीं किसके साथ करेगी, हमारे दसवें के साथ करेगी, क्योंकि मैंने सारा यही बताया है भाई। यहाँ पे भी सातवीं क्रेनियल नर्व दसवीं के साथ सप्लाई कर रही हैं, दोनों साथ साथ सप्लाई करते हैं, भाई भाई ये दोनों जाएंगे तो साथ जाएंगे, नहीं तो कोई नहीं जाएंगे। ओके, वही है। यहाँ पे देखिए सातवीं और दसवीं साथ साथ ही, तो ओवरऑल एक्सटर्नल ईयर को सातवीं और दसवीं साथ साथ चलती हैं। और नॉर्मली आप सातवीं मत बोल देना tympanic membrane के अंदर, जब जब ज़रूरत आन पड़े या फिर बोल दीजिए कोई मान ही नहीं रहा हो, कोई बोल रहा हो करती है करती है करती है, तभी सातवीं को इंक्लूड करना tympanic membrane की नर्व सप्लाई में। ओके, I hope आप समझ गए होंगे। एंड अब हम आते हैं फिफ्थ पॉइंट यानी कि पार्ट्स पर। देखिए पहले क्या पढ़ा लेयर्स, फिर क्या पढ़ी सरफेस, अब आते हैं पार्ट्स ऑफ tympanic membrane. और देखिए tympanic membrane को हम दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं। ओके, दो पार्ट कौन से होंगे, सबसे छोटा वाला पार्ट होगा पार्ट्स फ्लेसिडा यानी कि पीएफ, और सबसे बड़ा वाला पार्ट कौन सा होगा हमारा पार्ट्स टेंसा यानी कि बस पार्ट्स टेंसा, इसका कोई दूसरा नाम नहीं है। तो हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। ओके, ये हो गया। एंड पार्ट्स फ्लेसिडा इसी का एक और नाम है, इसे हम बोलते हैं शार्प नेल्स मेम्ब्रेन। अलग अलग ध्यान रखना, S H A R P sharp nails membrane, इसका एम सी को मिल जाएगा। बहुत ही क्या समझ में नहीं आता क्यों देते हैं, चलो कोई ना, ये हो गया। उसके बाद मैंने यहाँ लिखी रखा है कि जो पार्ट्स फ्लेसिडा होता है बहुत बहुत छोटा होता है, ये ग्रेट ग्रेटर देन और लेसर देन वाला सिंबल है ये। तो पार्ट्स फ्लेसिडा बहुत ही छोटा होता है as compare to pars tensa. And pars flaccida के लिए बस दो पॉइंट आपको दिमाग में रखने हैं। वो दो पॉइंट क्या हैं कि ये पिंकिश होता है, पिंक कलर का दिखता है, और ये कहाँ प्रेजेंट होता है वो ध्यान रखना है। तो ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं पार्स फ्लेसिडा में। तो मैंने यहाँ लिखा कि पिंकिश होता है, तो यार अगर पार्स फ्लेसिडा पिंकिश होता है तो मेरे दिमाग में फिर एक और बात आई कि सर tympanic membrane का कलर कैसा होगा। ओके, तो देखिए पार्स फ्लेसिडा जो छोटा सा होता है, सबसे टॉप पे होता है, यहाँ पे होता है, वो क्या होगा, पिंकिश होगा, पिंक कलर का दिखेगा। बट जो अदर पार्ट है tympanic membrane का, ये पार्स टेंसा वाला पार्ट है, ये कैसा दिखता है, ये हमें शाइनी दिखता है, चमकदार दिखता है और पियरली ग्रे दिखता है। टीएम यानी कि tympanic membrane. देखिए दो टाइप के कलर बताए मैंने, पार्स फ्लेसिडा यानी कि सबसे टॉप वाला जो बहुत छोटा होता है ये होता है पिंक, और जो नीचे वाला होता है ये होता है शाइनी यानी कि चमकदार और ग्रे कलर का, पियरली ग्रे कलर का। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसका क्लिनिकल इंपॉर्टेंस है। जब आप ओटोस्कोप के थ्रू कान देखोगे, हमारी tympanic membrane को देखोगे, ऑफकोर्स tympanic membrane के आप लेटरल सरफेस को देखोगे, यार आप ओटोस्कोप लगाओगे ईएसी के अंदर और वहाँ पे देखोगे तो ऑफकोर्स आप क्या देख रहे होंगे, lateral surface of tympanic membrane. तो of course lateral surface of tympanic membrane, इसमें जो जो एक्सटर्नल फीचर्स होते हैं वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हमें नॉर्मल पता होगा कि नॉर्मल ऐसे होता है तभी हम एबनॉर्मल को एक्सप्लेन कर पाएंगे कि अगर नॉर्मल ऐसा होना चाहिए बट ऐसा नहीं है तो ऑफकोर्स इसमें एबनॉर्मलिटी है। ओके, तो वही ये हो गया। एंड जो पार्स फ्लेसिडा है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, ये प्रेजेंट होता है notch of Rivinus and Anterior and posterior malleolar fold. देखिए इसे मैं एक्सप्लेन करूंगा इस डायग्राम में, मैंने यहाँ लिख रखा है। देखिए anterior and posterior malleal malleal fold, malleal fold and यहाँ पे लिख रखा है मैंने नोच ऑफ रिविनस। ओके, जब हम डायग्राम एक्सप्लेन करेंगे तो इसको एक्सप्लेन कर देंगे, ऑटोमेटिक आ जाएगा। एंड उसी के साथ मैंने यहाँ लिख रखा है कि जो anterior and posterior malleal fold है ना, ये कहाँ अटैच होते हैं, these are attach to lateral process of malleus. And इसको भी मैं यहीं पर एक्सप्लेन करूंगा कि हम पूरी की पूरी जो मेलियस बोन होती है, जैसे हमने स्केपला पढ़ी, ह्यूमरस पढ़ी, रेडियस अल्ना पढ़ी, तो उसी तरह से हम पूरी की पूरी मेलियस बोन को चार पार्ट के अंदर पढ़ते हैं। चार पार्ट कौन से? मेलियस का हेड, मेलियस का नेक, प्रोसेस और हैंडल या मेनुब्रियम। एंड इसके दो प्रोसेस होते हैं, एंटीरियर और लेटरल। तो जो लेटरल प्रोसेस ऑफ मेलियस होता है, lateral process lateral process of malleus होता है, उसी से हमारे both malleal fold, anterior and posterior malleal fold attach होते हैं। यहाँ पर हम और अच्छे से क्लियर कर देंगे। ओके, तो ये हो गया पार्स फ्लेसिडा का दो पॉइंट। ओके, उसके बाद देखिए पार्स टेंसा, इसके अंदर हमें तीन बातें ध्यान में रखनी है। देखिए ये दोनों चीज़ें क्लिनिकल इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ये सारी ऑफ कोर्स मैं बाहर से देख रहा हूँ, बात तो मैं पार्ट्स की कर रहा हूँ, लेकिन ये भी आपको बाहर से दिख जाएगी, ये भी आपको बाहर से दिख जाएगी। ओके, ये हो गया। एंड इसके तीन पॉइंट में क्या होगा, सबसे पहले होगा एनुलस टिम्पेनिकस। एंड इसके अंदर भी आपको तीन पॉइंट ध्यान में रखने हैं कि जो एनुलस टिम्पेनिकस ये क्या है, ये फाइब्रो कार्टिलेज का बना होता है सबसे पहले। एंड होता क्या है, ये होता है thick thick periphery of tympanic membrane. मतलब कि जो ये tympanic membrane है इसकी जो पेरिफेरी इसकी जो पेरिफेरी है, देखिए मैंने मोटा कर रखा है, बहुत ज़्यादा मोटा कर रखा है, इसे ही हम क्या बोलते हैं, इसे ही हम बोलते हैं एनुलस टिम्पेनिकस। तो यही हो गई हमारी annulus tympanicus. Okay, and fibrocartilage की बनी होगी। और जो ये एनुलस टिम्पेनिकस है ये कहाँ प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट इन टिम्पेनिक सल्कस। अरे यार, मतलब कि ये हमने tympanic membrane की पेरिफेरी को मोटा कर दिया, तो यार अब हमें tympanic membrane को सेट भी तो करना है। जैसे यार अपन घड़ी के अंदर कांच सेट करते हैं ना, हमारी हैंड वॉच रिस्ट वॉच होती है, इसमें कांच सेट करते हैं, तो ऑफकोर्स कांच की जो पेरिफेरी है उसको क्या बोलेंगे, एनुलस टिम्पेनिकस। नाम से ही क्लियर है यार, एनुलस यानी कि सर्कल, एनुलस। ओके, तो लोहे के फ्रेम में जब हम गोल गोल कांच को सेट करेंगे तो जो लोहा का फ्रेम होगा वो क्या होगा, वो होगा हमारा टिम्पेनिकस सल्कस। मतलब ये क्या है, घड़ी का कांच, रिस्ट वॉच का कांच है, कांच को हम, कांच की पेरिफेरी है ये, सॉरी पेरिफेरी है ये, एंड इसे हम टिम्पेनिक सल्कस में फिट करेंगे। I hope आप समझ गए होंगे। एंड सेकंड है अम्बो। ये क्या है, this is the tympanic membrane central part. मतलब कि tympanic membrane का जो सेंट्रल पार्ट होता है वो टेंटेड इनवर्ड, अंदर की तरफ टेंटेड कर जाता है। इसको हम समझेंगे इस वाले डायग्राम से। देखिए this is outer, this is inner. Okay, तो ये central part of tympanic membrane है, ये अंदर की तरफ, अंदर की तरफ उठ गया, घुस गया अंदर की तरफ। और क्यों घुसा, मतलब कहाँ पे घुसा, Near tip of malleus, M यानी कि मेलियस, ये मीडियल नहीं है। ओके, तो ऑफकोर्स ये पूरी की पूरी मेलियस बोन है यार, मेलियस बोन ही हमारी tympanic membrane से अटैच होती है। और स्टेपीज कहाँ होगी, हमारे ओवल विंडो यानी कि इंटरनल ईयर के पास। ओके, बीच में कौन सी होती है, इनकर। ओके, तो ऑफकोर्स इसे ही हम बोलते हैं अम्बो, यही है अम्बो। और central part of tympanic membrane अंदर की तरफ टेंटेड कर गया, कहाँ पर, टिप के मेलियस पर, सॉरी मेलियस के टिप पर, तो ये हो गया। Okay, and cone of light, इससे हम कहाँ पढ़ेंगे, यहाँ पर। देखिए ये क्या है, दिस इज, मैंने यहाँ पर एक बना रखा है, this is the cone of light. And ये वाली tympanic membrane कौन सी है, ये है हमारी राइट साइड की tympanic membrane, उसका भी लेटरल व्यू है जिसे हम ओटोस्कोप के थ्रू देखते हैं। मतलब ओटोस्कोप के थ्रू हम ओटोस्कोपी करते हैं ना, टिम्पेनिक, जब हम पेशेंट की tympanic membrane को एग्जामाइन करते हैं तो हमें tympanic membrane ऐसे ही दिखेगी। ओके, फिर हम आपको एकदम ओपीडी लेके जाएंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है। ओके, तो वही, तो cone of light during otoscopy, जब हम ओटोस्कोप का यूज करके ओटोस्कोपी करते हैं तो जो हमारी जो हमारी लाइट है वो कहाँ गिरेगी, मेलियस के टिप पे गिरेगी। तो जैसे ही लाइट हमारी मेलियस के टिप पे गिरती है तो वो रिफ्लेक्ट होती है कहाँ पर, पेरिफेरी पर। ये सीक्वेंस, मतलब इसके अंदर आपको दो पॉइंट ध्यान में रखने हैं कि कोन ऑफ लाइट ये कब दिखती है, जब हम करते हैं ओटोस्कोपी, किसके थ्रू, ओटोस्कोप के थ्रू। देखिए ओटोस्कोपी करना है, ये ओटोस्कोप है, ओटोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है। ओटोस्कोप के थ्रू हम क्या करते हैं, ओटोस्कोपी करते हैं। एंड ओटोस्कोप के अंदर लाइट होती है। यार भाई तू तेरे कान के अंदर देखेगा तो ऑफकोर्स अंधेरा अंधेरा है, तो ऑफकोर्स लाइट जलानी पड़ेगी ना यार, तो ओटोस्कोप के अंदर लाइट होती है। तो ड्यूरिंग ओटोस्कोपी जो लाइट होती है वो हमारे टिप ऑफ मेलियस पर गिरती है। टिप ऑफ मेलियस पे गिरने के बाद वो रिफ्लेक्ट होती है कहाँ पर, पेरिफेरी पर। और पेरिफेरी में भी कहाँ पर रिफ्लेक्ट होती है, वो होती है हमारे antero inferior quadrant, antero A N T E R O, antero inferior, पूरा कर लेना, एंटीरो इंफीरियर क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट यानी कि हम इसे चार पार्ट में डिवाइड करेंगे, ऐसे ये चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, आगे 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 पीछे, आगे आगे पीछे पीछे, antero superior, antero inferior, postero superior, postero inferior. इसके एनाटॉमिकल पोजीशन ऐसे हैं, this is anterior, this is posterior, ये क्या है, this is superior and this is inferior. Okay, this is right tympanic membrane का लेटरल व्यू, और हम इसे लेटरल से देख रहे हैं, आगे पीछे ऊपर नीचे तो लेटरल देखेंगे ना भाई, ओवरऑल राइट tympanic membrane. तो ये कहाँ दिखेगा हमें, ये मतलब लाइट जो रिफ्लेक्ट होती है वो कहाँ दिखती है, एंटीरो इंफीरियर क्वाड्रेंट पर। ओके, एंड अब आप बोलेंगे सर क्या दोनों कान में ये दिखेगी, मतलब राइट साइड की tympanic membrane हो और लेफ्ट में भी लेफ्ट की tympanic membrane हो तो दोनों में यही दिखेगी। जी हाँ, दोनों में यही दिखती हैं, एंटीरो इंफीरियर क्वाड्रेंट में दिखती हैं। या फिर आप इसे हमारी जो घड़ी होती है उससे आसानी से समझ सकते हैं। नॉर्मल वॉच भी तो ऐसे ही होती है, ये घड़ी समझिए, मैंने वॉच यहाँ रख दी तो यहाँ बारह छः तीन और नौ, मतलब बारह तीन छः नौ ऐसे होता है। तो ऑफकोर्स ये वाली पोजीशन कौन सी हुई, ये वाली हुई हमारी फोर्थ या फिफ्थ ओ क्लॉक पोजीशन। तो of course right tympanic membrane में भी कहाँ दिखेगी, एंटीरो इंफीरियर क्वाड्रेंट पर, या फिर यूँ, या फिर अगर मैं एंटीरो इंफीरियर क्वाड्रेंट ना बोलूँ, ये वाला वर्ड यूज ना करूँ, तो मैं ये वाला वर्ड यूज कर सकता हूँ कि राइट tympanic membrane पर जो हमारी कोन ऑफ लाइट है वो कहाँ दिखेगी, फोर या फाइव ओ क्लॉक पोजीशन पर, कुछ चार बोलते हैं कुछ पाँच बोलते हैं। एंड लेफ्ट वाले में कहाँ दिखेगी, सेवन या एट ओ क्लॉक पोजीशन पर। उल्टा मत बोल देना भाई कि लेफ्ट वाले में चार या पाँच पे दिखेगी और राइट वाले में सात या आठ पे दिखेगी। आप खुद सोचिए ना यार, this is our right tympanic membrane. अगर मैं राइट वाले में सात या आठ बोल रहा हूँ, मतलब मैं यहाँ ले आया, यहाँ ले आया मतलब मैं कहाँ लेके आ गया, मैं, मैं लेके आ गया पोस्टीरो इन्फीरियर क्वाड्रेंट पर। कहाँ दिखती है, एंटीरो इन्फीरियर क्वाड्रेंट पर। ओके, तो आप ये ध्यान रखना कि राइट में भी चार या पाँच ओ क्लॉक पोजीशन पे कोन ऑफ लाइट दिखती है और लेफ्ट tympanic membrane में, ये tympanic membrane की बात हो रही है भाई, ओके वही। तो ये सारा का सारा हमारा हो गया। ओके, एंड अब हम आते हैं लास्ट एंड फाइनल पॉइंट यानी कि डिजीज़ पर। तो देखिए डिजीज़ ऑफ tympanic membrane की एक सेपरेट वीडियो आएगी, जैसा हमने बोला था कि ईएससी की भी आने वाली है। अभी हमने ईएससी और टीएम दोनों के क्लिनिकल्स अपलोड नहीं किए हैं, कुछ बताए हैं आपको टॉपिक के साथ साथ, यहाँ पे मैंने टॉपिक के साथ साथ कुछ बता दिए हैं, बट अलग से एक और सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें हम बचे हुए सारे अपलोड करेंगे। तो ओवरऑल ईएससी की सेपरेट वीडियो आएगी क्लिनिकल्स की, और tympanic membrane के क्लिनिकल्स की या डिजीज़ की सेपरेट वीडियो आएगी। ओके, ये हो गया। उसी के साथ देखिए क्लिनिकल्स, यहाँ पे थोड़ा मैं और ओवरव्यू दे देता हूँ क्लिनिकल्स में हम क्या पढ़ते हैं। ओवरऑल या tympanic membrane है तो हम क्या पढ़ेंगे, इसके ट्रोमेटिक लफड़े, जस्ट लाइक किसी को जोर से थप्पड़ मार दी, कोई जोर से चीख गया, तो ऑफकोर्स tympanic membrane के फटने के चांसेस होते हैं। तो पेशेंट आएगा कि डॉक्टर साहब मुझे इस कान से सुनाई नहीं दे रहा, मेरे कान में झंझनाहट आ रही है। तो ओवरऑल फिर हम ओटोस्कोप के थ्रू चेक करेंगे कि वो tympanic membrane फट तो नहीं गई है ट्रोमा के थ्रू। या फिर आप यूँ बोल सकते हैं कि tympanic membrane नॉर्मली क्या होती है, मोबाइल होती है, मतलब वह हिल डुल सकती है। यार हिलेगी डुलेगी तभी तो हमारे वाइब्रेशंस हमारे एक्सटर्नल ईयर से मिडिल ईयर में जाएंगे, फिर मिडिल ईयर से इंटरनल ईयर में जाएंगे, हिलेगा तभी तो जाएंगे वाइब्रेशंस। ओके, तो ऑफकोर्स हमें अगर tympanic membrane के मूवमेंट को चेक करना है कि tympanic membrane मूव कर रही है नहीं कर रही है, नॉर्मल है या नहीं है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सेगल्स स्पेकुलम। मतलब मैं बात कर रहा हूँ डिजीज़ की जिनकी हम बात सेपरेट वीडियो में करेंगे। उसके बाद देखिए आप पढ़ते हो tympanic membrane परफोरेशन। एक तो मैंने बताया कि ट्रोमा से फटी, मतलब थप्पड़ मार दिया, कोई बंदा कान साफ कर रहा था तो उसने अपने पेंसिल से कान साफ कर रहा था तो tympanic membrane फाड़ दी, तो this is these are traumatic ruptures, traumatic. Okay, and एक होता है परफोरेशन डिजीज से, जस्ट लाइक आपके मिडिल ईयर में कोई भी इन्फेक्शन है या फिर एक्सटर्नल ईयर में कोई भी इन्फेक्शन है, उस उस इन्फेक्शन के थ्रू आपकी tympanic membrane में कोई भी परफोरेशन हो गया। ओके, तो फिर वो पढ़ेंगे हम अलग से। तो दो हो गया, ट्रोमा से फटना और परफोरेशन, सॉरी ट्रोमा से फटना या फिर tympanic membrane का परफोरेशन। ओके, दोनों के रीजंस अलग अलग है। ओके, ये हो गया। उसके बाद हम एक पढ़ेंगे मायरिंगोटोमी।
मतलब कि थप्पड़ मारने से भी नहीं फटी, कोई डिजीज से भी हमारी tympanic membrane के अंदर कोई छेद नहीं हुआ, तो कैसे हुआ? हमने खुद ने कर दिया। मतलब हमने एक चाकू लिया, मतलब बीपी हैंडल लिया, ब्लेड ली और हमने tympanic membrane काट दी। अब आप बोलोगे सर कैसे काटी, क्यों काटी? अरे भाई बहुत सी बार क्या होता है, मिडिल ईयर में इन्फेक्शन होता है, तो हमें क्या है, जो भी वो पस होता है ना, जो भी वहाँ पे मवाद होती है, पस होता है, उसको निकालना पड़ता है। तो निकालेंगे कैसे? हम tympanic membrane को काट के उसे निकालते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, मायरिंगोटोमी। तो ओवरऑल मैंने तीन बात कर ली, थप्पड़ मारने से फट गई तो these are traumatic ruptures, कोई डिजीज़ से छेद हो गया और हमने खुद ने काट दी। ओके, तो ओवरऑल कोई ना बड़ी ही इंटरेस्टेड वीडियो आने वाली है tympanic membrane की डिजीज़ की। ओके, बात करेंगे हम। एंड देखिए एक बात मैं यहाँ पे बोलना भूल गया, वो ये है, मैंने यहाँ लिख रखा है प्लस, प्लस यानी कि क्लिनिकल, और क्लिनिकल मतलब कि मैंने यहाँ लिख रखा है सेगिंग, फिर यहाँ लिख रखा है सी इन अक्यूट मैस्टोइडाइटिस। अब ये क्या है? तो देखिए ये बस यूँ है कि आप इसे ध्यान में रखना कि जब भी आप ओटोस्कोपी करते हो ना, तो ओटोस्कोपी करोगे तो ऑफकोर्स आपको ईएसी की सारी वाल्स भी दिखेगी और tympanic membrane भी दिखेगी। तो अगर posterior wall and roof of EAC में कोई भी सेगिंग दिख रही है तो आपको आइडिया क्या लगाना है, मतलब कंफर्म नहीं बोल रहा कि यही होगा, आपको आइडिया लगाना है कि इस बंदे को अक्यूट मैस्टोइडाइटिस हो सकता है, क्योंकि इसी डिजीज़ में हमारी पोस्टीरियर वाल एंड रूफ ये क्या करती है, सेगिंग करती है। Okay, this is a sign. Sign मतलब कि हम देख रहे हैं, एक दो चीज़ होती है ना, सिम्टम्स और साइन। सिम्टम्स यानी कि पेशेंट बोलेगा डॉक्टर साहब मेरा पेट दर्द कर रहा है, डॉक्टर साहब मेरी आंखों में पानी आ रहा है, डॉक्टर साहब मेरे कानों में झंझनाहट हो रही है, डॉक्टर साहब मेरे कानों में ऐसे हो रहा है। तो these are symptoms जो पेशेंट बोल रहा है। एंड अगर यार हम ओटोस्कोप के थ्रू देख रहे हैं सेगिंग, तो ये हम खुद देख रहे हैं ना, डॉक्टर खुद देखेगा, तो ऑफकोर्स ये क्या होगा, साइन। तो ओवरऑल जो ये है ये क्या है, this is the sign of acute mastoiditis. तो अक्यूट मैस्टोइडाइटिस में क्या होता है, जो हमारी पोस्टीरियर सुपीरियर वाल या फिर बोल दीजिए posterior wall and roof of EAC, ये सेगिंग कर जाती हैं और ये क्या है, एक साइन है। ओके, तो ये हो गया। एंड ओवरऑल देखिए मैंने तीनों की बात कर ली है। These are the six point of tympanic membrane, ये हमारे ईएसी के सिक्स पॉइंट है और यहाँ पर हमारे ओरिकल या पिन्ना के सिक्स पॉइंट है। ओके, एंड नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ईएसी की डिजीज़ और tympanic membrane की डिजीज़ को जल्दी ही अपलोड करेंगे।